अगर आप लोग दैनिक भास्कर न्यूज़पेपर पढ़ते होंगे तो आप सभी को मालूम होगा कि दैनिक भास्कर की तरफ से एक प्रतियोगिता चलाई जा रही है और इसमें हर दिन तीन क्वेश्चंस यानी कि तीन प्रश्न आपके सामने दिए रहते हैं और उन तीन प्रश्न के आपको आंसर देने होते हैं और आप भी कुछ इनाम के रूप में पा सकते हैं। तो इसमें आप लोग किस तरह से भाग ले सकते हैं इस प्रतियोगिता में, तो आप लोगों को सबसे पहले अपने मोबाइल नंबर से इस नंबर पर कॉल करनी होगी। किस नंबर पर? पहले आप लोग हिंदी में सुन लीजिए, नौ एक नौ शून्य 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 सात दो। अब इंग्लिश में सुन लीजिए, nine one nine zero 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 seven two. इसे अपने मोबाइल नंबर से जब डायल करेंगे आप लोग तो आपकी एक तरह से मिस कॉल चली जाएगी। उसके बाद आप देखेंगे आपके मोबाइल नंबर पर, आपके फ़ोन पर एक एसएमएस आएगा, मैसेज आएगा। मैसेज में आपके पास लिंक दी होगी और उस लिंक पर आप लोग जैसे ही क्लिक करेंगे और आपके सामने एक होम पेज खुल जाएगा। वहाँ आप लोगों को नॉर्मल जानकारी भरनी होगी, जैसे आपका पता हो गया शहर का और आपका नाम, जीमेल, उम्र, ठीक है, आसानी से आप लोग भर सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए तो आज के हम लोग क्वेश्चंस क्या है उनके बारे में देख लेते हैं। किसकी सीमा सर्वाधिक राज्यों को छूती है? कहने का मतलब ये है, ऐसा कौन सा राज्य है जिसकी सीमा सबसे ज्यादा राज्यों से छूती है? मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश। तो आप सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश की सीमा सबसे ज्यादा राज्यों से छूती है। नौ राज्य, आठ आपके राज्य हैं और एक आपका केंद्र शासित प्रदेश है। अगर आप देखना चाहें तो देखिए उत्तर प्रदेश, लखनऊ इसकी राजधानी है। यहाँ विधानसभा में 403 सीटें हैं, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें हैं। राजनीति की दृष्टि से भी काफ़ी महत्वपूर्ण है और इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है। राज्यों में देखें तो बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और दिल्ली, सबसे ज़्यादा राज्यों से इसकी सीमा लगती है। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। बंगाल से बिहार कब अलग हुआ था? 1910 में, 1912 में, 1921 में। तो आप सभी को मालूम होगा कि 1900 कब हुआ था ये, तो इसमें लगाओगे आप लोग 1912, यानी कि बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। ठीक है, आपको मालूम होगा कि उड़ीसा और बिहार अलग किया गया था। बापू यानी कि महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता सर्वप्रथम किसने कहा था? सुभाष चंद्र बोस ने, जवाहरलाल नेहरू ने, भगत सिंह ने। तो आपको मालूम होगा कि सुभाष चंद्र बोस ने कहा था देश का पिता यानी कि राष्ट्रपिता कहा था। और महात्मा गांधी के बारे में अगर हम लोग बात करें तो आप सभी को मालूम होगा कि महात्मा गांधी का जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर में हुआ था। इनकी हत्या कर दी गई थी 30 जनवरी 1948 में, तो इनके बारे में भी याद रखिएगा। वहीं हम अगर हम लोग सुभाष, सुभाष चंद्र बोस की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि इनका जन्म 23 जनवरी अठारह सौ संतानवे में हुआ था, तो इन्हें भी आप लोग याद रखिएगा। इन्हीं ने महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता कहा था। तो पहले में आपका उत्तर प्रदेश सी ऑप्शन लगाएंगे, दूसरे में आपका बी ऑप्शन 1912 और तीसरे में आपका क्या रहेगा, ए ऑप्शन सुभाष चंद्र बोस। अब कल के विजेताओं को देख लीजिए, कौन-कौन विजेता रहे हैं। देखिए क्विज नंबर 9 के सही जवाब ये है, पहले में बी था, दूसरे में ए था, तीसरे में बी था। और इसमें कल के पहले विजेता है अजय और दूसरे सोनाली जैन, तीसरी प्रीति दवे और चौथे गिरीश चंद्र सी और पांचवें नंबर पर भावना नागेश। तो आप लोग भी क्वेश्चन सबमिट कर लीजिए आंसर इनके, और आप लोग भी कल इंतजार करिए कल का न्यूज़पेपर का। कल हम लोग देखेंगे, आज के विजेताओं को भी देख लेंगे और हम लोग कल जो भी क्वेश्चंस रहेंगे उनके आंसर भी हम लोग जान लेंगे, ठीक है।